एक छात्र हमको ऐसा मिला, उसने कहा कि सर गारंटी ले रहे हैं ना कि हम पास हो जाएँगे। हमने कहा, यार हम सिर्फ गारंटी लेने के तुम पास हो जाओ और तुम हमारी वीडियो लेकर के उसको देखना ही बंद कर दो या देखो ही ना, ये सोच लो कि गारंटी सर ने ले लिया है, सर बोर्ड में जाके मेरा नंबर बढ़वा देंगे। ऐसी गारंटी तो मैं ले नहीं सकता भाई कि तुमसे 200 फीस ले लिया और गारंटी ले लिया और तुम वीडियो किसी दिन ना प्ले करो, ना लिखो, ना देखो, कुछ भी मत करो, गारंटी बन गई है। ऐसे बेवकूफ़ बच्चों से मैं निवेदन करूंगा, कृपया मुझे फ़ोन ना करें, ठीक है, कि सिर्फ गारंटी मांगें और पढ़ाई के नाम पर एक भी मिनट वीडियो ना देखें। जिन बच्चों के पास डेली का एक घंटा समय है, सिर्फ वही मुझे फ़ोन करे, वही हमारी पंचानवे वीडियो ले, अन्यथा मत फ़ोन करिए। नहीं आपको ज़रूरत है हमारे कोर्स की, न ही मुझे ज़रूरत है ऐसे छात्रों की। तो प्लीज़ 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 इस बात को दिमाग में रखकर ही आप कॉल करना। मैं बात कर रहा हूँ उस वीडियो की जो वीडियो मैं पिछले सात सालों से हर साल छात्रों को देता हूँ। वो हर साल एग्ज़ाम में आता है, उसी में से हर साल बच्चे पैंसठ से सत्तर नंबर आसानी से ला देते हैं उन वीडियोज़ को देख करके। तो अगर आपको भी चाहिए ऐसी वो वीडियोज जिसे देख करके आप आराम से पैंसठ सत्तर नंबर ला सकें, आप डेली का एक घंटे दीजिए, पंद्रह से सोलह दिन में मेरी द्वारा दी गई सारी वीडियो को आप समाप्त कर देंगे। अगले पंद्रह सोलह दिन में फिर से देख के समाप्त करेंगे। मेरी वीडियो देखने का तरीका क्या है? कॉपी कलम आपके पास हो तभी वीडियो प्ले करना है। एक वीडियो देखिए, उसके अंदर एक या दो सवाल ही मैं बताया हूँ, एक वीडियो में एक या दो, उसको आप लिखिए कॉपी में और जैसे मैंने हल किया वीडियो में वैसे आप हल करिए। अगर आप कर लेते हैं तो आगे बढ़िए, नहीं कर पाते हैं तो फिर से उस वीडियो को देखिए। मेरी वीडियो लेकर, मेरा कोर्स लेकर के पढ़ने का ये तरीका है। और इस तरीके से अगर आप डेली एक घंटा मेहनत करेंगे तो पंद्रह सोलह दिन में पूरी मैथ कंप्लीट आप दोहरा लेंगे। उसके बाद अगले पंद्रह सोलह दिन में फिर यही सिलसिला जारी रखना है। अगले पंद्रह सोलह दिन में यही सिलसिला जारी रखना है। एक ही घंटा डेली समय देना है, उससे ज़्यादा नहीं। दूसरी बात, आप दुकान करते हो, किसान के बच्चे हो, मजदूर के बच्चे हो या मजबूर के बच्चे हो, ठीक है, तो भी आप सिर्फ एक ही घंटा समय निकालो। किसी भी कंडीशन में आप रहेंगे, आप अपने भविष्य के लिए एक घंटे ज़रूर निकालेंगे, ठीक है। बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि मेरे पास टाइम नहीं मिल पाता। कौन ऐसा इंसान है जो एक घंटे नहीं निकाल सकता? सब कोई निकाल लेता है। सिर्फ वन आवर देना है, कंप्लीट वीडियो वॉच करना है, उसके बाद पंद्रह पंद्रह दिन पे दोहराना है। पूरी गारंटी बन जाएगी अपने आप कि तुम अच्छे नंबर के साथ पास होगे। अच्छा नंबर कहा जाता है जो साठ से ज़्यादा हो।
साठ से ऊपर हो, साठ पर ही अच्छा मान लिया जाएगा। मैं कहता हूँ कि अगर आपको पैंसठ सत्तर नंबर मिल जाए एक घंटे डेली का समय देकर तो ये भगवान पे छोड़ने की क्या ज़रूरत है? भगवान भी उसी की सुनता है जो परिश्रम करता है, जो कर्म करता है, जो तपस्या करता है, जो प्रयास करता है, जो हारता नहीं है, जो जिद ठान लेता है कि मैं करूँगा तो करूँगा। बाकी मेरी वीडियो समझ में न आए ऐसा हो नहीं सकता। कोई भी लड़का लड़की छात्र छात्रा या उसके मम्मी पापा ही अगर मेरी वीडियो वॉच करते हैं, थोड़ा बहुत पढ़े होंगे, अगर हाई स्कूल भी पढ़े होंगे और वीडियो मेरा दिखा दिया तुमने, उनको भी लगेगा कि ये ठीक पढ़ा रहा है, ये बढ़िया समझा रहा है। और आप तो कभी ये कह ही नहीं सकते कि सर आपका समझाया मेरे को समझ में नहीं आया। और आपने मेरी एक वीडियो नहीं कई वीडियो देख लिया है, उसके बाद ये वीडियो आप देख रहे हैं, ठीक है। आप खुद इस वीडियो के और मेरे कोर्स के सबूत हो कि आपको मेरा पढ़ाया समझ में आता है, तभी आप इस वक्त तक इस वीडियो को देख रहे हो, अन्यथा आप भी थंबनेल देखकर ही आप हटा देते, ठीक है। तो जितना मैंने बोला है उतना आपने सुना है, तो अब आपका अगला कदम है कि कोर्स जल्दी से परचेज कीजिए। और मैं परचेज करने के लिए फोर्स नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको पास होने के लिए फोर्स कर रहा हूँ। आप मुझे दो सौ रुपये फीस देंगे, इससे मैं बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं कर पाऊँगा, लेकिन आप दो सौ रुपये को कोर्स लेके जीरो नंबर या पाँच नंबर, दस नंबर, बीस नंबर पाने की जगह पैंसठ सत्तर नंबर पाओगे, तो इसलिए मैं फोर्स कर रहा हूँ, इसलिए मैं कोर्स ऑफर कर रहा हूँ, ठीक है। आप पता नहीं कितने मेले एक साल में घूमते हैं, कितने दुकानों पर एक साल में कितने रुपए खर्च कर देते हैं, पूरे साल का कैलकुलेशन किया जाए फिर भी आप पूरे साल में हज़ार पाँच सौ रुपये से ज़्यादा तो आप अपने खाने पीने उड़ाने पर खर्च करते हैं। अब वक्त है अपने पॉकेट मनी को इकट्ठा करो। माँ बाप से कोर्स खरीदने के नाम पर एक रुपये मत मांगो। दस बीस जो भी आपको मिलता है या पाते हैं आप उनको इकट्ठा करिए, अपने जेब से अपने लिए कोर्स खरीदिए। फिर माँ बाप को बताइए कि मैंने कोर्स खरीदा दो सौ का, उन्होंने वो तुरंत पूछेंगे तुमको तो मैंने पैसे दिए नहीं, पैसे कहाँ से आए? तब आप कहोगे ना कि मैं सात आठ दिन से दस दिन से अपने पॉकेट मनी को इकट्ठा कर रहा था और मैंने उससे कोर्स खरीदा। उस दिन ही आपके माता पिता आपको अंदर से इतना आशीर्वाद देंगे, कहेंगे चलिए अपना हक मार के, अपना शौक रोक करके, अपना जेब खर्च रोक कर करके बच्चा अगर अपने ही लिए पढ़ने के लिए कुछ किया है तो इसका मतलब मेरा बेटा अच्छी लाइन पे, अच्छी दिशा में है। अभी अभी वो बिगड़ने के रास्ते पे नहीं है, अभी वो बनने के रास्ते पे चल रहा है। माँ बाप को आप फर्स्ट इंप्रेशन दीजिए ना, क्या ज़रूरत है माँ बाप से दो सौ रुपये मांगने का? मत मांगो यार, तुम अपने लिए जो पाते हो उसी में से काट कपट के कोर्स के लिए इंतजाम करो। किसी दोस्त से ले लो बीस पच्चीस रुपये, समझ रहे? या दोस्त दे सकता है पचास तो उससे ले लो भाई। उससे दोस्त से उधार लेके तुम पढ़ो। ज़रूरी नहीं कि माँ बाप आपके गरीब होंगे, नहीं दे पाएँगे, ऐसा ज़रूरी नहीं। जिनके माँ बाप पैसे वाले हैं, वो भी अगर ऐसा करते हैं तो ये कर्म भी उनके माता पिता को अच्छा लगेगा कि चलो मेरा बच्चा अच्छे काम के लिए सौ पचास किसी से ले रहा है या दस बीस अपनी ही जेब से लगा रहा है तो मेरा बच्चा लायक है, नालायक नहीं है। समझ गए? हम ये नहीं कह रहे कि बट तुम्हारे माँ बाप गरीब होंगे, इस नाते तुम उनसे मत मांगो। ना ना ना। गरीबी इसमें है ही नहीं। जो व्यक्ति घर में दस हज़ार का स्मार्टफ़ोन रखा है, हर महीने तीन सौ रुपये का रिचार्ज करवा रहा है, उस स्मार्टफ़ोन की कीमत से, हर महीने के रिचार्ज की कीमत से मेरे कोर्स की फ़ीस बहुत कम है, दो सौ रुपये है। ठीक है? और ऐसे परिवार को मैं कैसे गरीब समझूं या मैं कैसे गरीब कहूँ और मैं कौन होता हूँ किसी को गरीब कहने वाला? मैं एक सिचुएशन बता रहा हूँ, एक स्टूडेंट स्ट्रगल करता है, उसके स्ट्रगल का बढ़िया से बढ़िया मैं वो बता रहा हूँ रास्ता कि भाई तुम्हारे स्ट्रगल में ये भी एक स्ट्रगल है कि तुम अपनी पॉकेट मनी इकट्ठा करके अपने लिए कोर्स बाई करोगे तो तुम्हें भी फक्र रहेगा, तुम भी उसको इज़्ज़त के साथ पढ़ोगे, तुम भी कहोगे मैंने अपना कुछ इसके लिए छोड़ा है तो ये मुझे मिला है, मैं इसको वन टाइम नहीं टेन टाइम पढ़ूँगा, एक बार नहीं दस बार पढ़ूँगा, समझे? तो अपने कहानी में एक कहानी बनाइए। तीन महीने, ढाई महीने, दो महीने जो भी आपके एग्ज़ाम में हैं, बिहार के बच्चे हैं, यूपी के बच्चे हैं, अन्य स्टेट के बच्चे हैं, जब भी आपका एग्ज़ाम होना है उससे पहले एक छोटी सी स्टोरी क्रिएट हो जाएगी, यार मैंने अपने पॉकेट मनी रोक करके मैंने अपने लिए कोर्स बाई किया, माँ बाप को नहीं बताया, और मैं इस कोर्स से बाईस नंबर पाने की जगह पर मैं बासठ नंबर पा गया मैथ में, बहत्तर नंबर पा गया मैथ में, तो ये मेरे लिए अच्छे सौभाग्य की बात है। नहीं तो मैं ऐसे ही घूमता फिरता था, सोच रहा था जो होगा सो देखा जाएगा, जो होगा सो देखा जाएगा, ये तो कर्म करने के बाद सोचा जाता है। जो छात्र है कर्म करने से पहले ही ये डिसाइड कर लेते हैं कि भाई छोड़ दे, जो होगा सो देखा जाएगा। तो उनके साथ जो होगा सो देखा जाएगा, सही में उनके साथ होता है, गलत। लेकिन जो पूरा मेहनत किए, जो पूरा प्रयास किए, स्ट्रगल किए, उसके बाद अगर वो छोड़ते हैं जो होगा सो देखा जाएगा, तो उनके साथ वो होता है जिसकी उन्हें उम्मीद होती है। ठीक है? तो बच्चों, हम ये नहीं कहते कि आप कोर्स मेरा ज़रूर ही लो, बट हम ये कहते हैं किसी भी टीचर से कोर्स अगर आप बाई करते हो तो आप अपने ही सुख को, अपने ही शौक को सेक्रीफाइस करके कोर्स बाई करो किसी भी अच्छे अध्यापक का, जो आपके लिए गुड एंड फिट हो, जो आपको समझा सकते हो अच्छे से, उनसे लीजिए, उनका पढ़िए, उनके साथ उनकी बातों को सुनिए, समझिए, ध्यान दीजिए, फॉलो कीजिए। ठीक है?
हाँ ऐसे लोगों का कोर्स मत लेना जो यूट्यूब पर चिल्ला चिल्ला के गारंटी देते हैं, कहते हैं कि नहीं आया तो ज़िंदा जला देना, नहीं आया तो चौराहे गोली मार देना, एकदम यही आएगा। हाँ ऐसे लोग भी हैं बहरूपिया टाइप के यूट्यूब पर, ठीक है। आपको सर सर कहेंगे कहेंगे सर सर, मतलब ऐसा लगता है कि आप उनके सर हैं, वो आपके स्टूडेंट हैं। तो फिर जिसने टीचर्स की परिभाषा को, टीचर्स के लहजे को उलट दिया हो, पलट दिया हो, उल्टा पुल्टा कर दिया हो, बताओ कोई अध्यापक बच्चों से, अपने स्टूडेंट से किस ज़माने में सर सर बोलता था, या आज के टाइम में भी कोई बोलता है सर सर आप? आपको कोई सर बोलता? पढ़ाने वाला अध्यापक होगा, बेटा बोलेगा, चेला बोलेगा, तुम ताम बोलेगा, छात्र बोलेगा, आप बोल सकता, लेकिन आपको सर सर नहीं कहेगा। सर को आप सर कहिए, टीचर का टीचर के प्रति जो सम्मान होता है आप करेंगे ना। वो व्यक्ति जब आपका और अपना संवाद का लहजा ही नहीं जानता है तो पढ़ाना कैसे जानेगा और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कैसे जानेगा। और एक बात और है, वो गारंटी भी ले लेगा कि मेरा पढ़ाया हुआ आया। मान लो हिंदी में अगर जीवन परिचय है, चार जीवन परिचय में से कोई एक आएगा ही, तो तुमको पता है कि ये चार जीवन परिचय है, आना ही आना है, इतने गद्यांश है इसमें से आना ही आना है, इतने पद्य आना ही आना, ये अलंकार आना ही आना है, ठीक है, ये निबंध आना ही आना है। तो उसी विषय का डंका पीटेगा, चार की जगह पांच जीवन परिचय आपसे कहेगा ये याद कर लो, पांच गो निबंध कह देगा। तो जब तुम कुछ छोड़ ही नहीं रहे हो, सब याद करवा रहे हो, तो आएगा ही क्यों नहीं। मैथ में आकर देख लो, फिजिक्स में आके देख लो, केमिस्ट्री में आके देख लो, कुछ नहीं फंसेगा। हिंदी अंग्रेजी में कुछ चीज़ें हैं रटी रटाई जो हर साल रिपीट होती हैं, छात्र भी जानता उसी चीज़ का वो भी डंका पीटते हैं। ऐसे लोगों से सावधान रहिए। उनका कोर्स अगर पाँच रुपये का भी रहे तो समझ लो उनका कोर्स वोर्स है, वोर्स, ठीक है, उनका कोर्स वोर्स है। वोर्स मतलब समझते हैं, जो बच्चे वोर्स का मीनिंग समझते हैं कमेंट में एक बार लिख देंगे, W O R S E, ठीक है। तो मैं अब इतना ही कहूँगा, नाम नहीं किसी का लेना है मुझे, ठीक है। बस आपको सचेत करेंगे, आप मेरे फैमिली मेम्बर हो, आपका किसी तरह से नुकसान ना हो, आप फ़ायदे में रहें, सुख में रहें, शांति में रहें, उन्नति के रास्ते पर रहें। मैं बस वही चाहूँगा। आपको कोई बेवकूफ़ बना करके आपके साथ किसी भी तरह का ठगी बेईमानी ना करे, इसके लिए मैं अगर आपको कुछ कह सकता हूँ तो मैं कहूँगा, अमल करना आपकी जिम्मेदारी है, नहीं करेंगे तो वो भी आपकी ही देन होगी, आप करेंगे तो वो भी आपका ही फ़ायदा होगा।
ठीक है? तो कुल मिला जुला करके माता पिता का ख्याल रखिए, जाड़े का समय है, फैशन के दौर में स्वेटर, मफलर, जैकेट, लोअर, जूता मोजा जिसकी ज़रूरत होती है, समय से पहले से ही आप अपने ऊपर धारण करिए, पहनिए, इस्तेमाल करिए, कभी ठंडक लग जाए आपको, ऐसी नौबत न आए। पढ़ाई आपकी लगातार चलती रहे, पढ़ाई बाधित न हो, गिना चुना साठ सत्तर दिन बचा है, अस्सी दिन बचा है, जो आपको एक एक दिन का हिसाब लेना है। आप हिसाब लेने में कभी एबसेंट मत होइएगा, रोज़ लीजिए, रोज़ पढ़िए। बस आज इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.